नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं आचार्य चाणक्य ने बताए हुए ऐसे तीन लोगों के बारे में जिन तीन लोगों की आपको कभी भी मदद नहीं करनी चाहिए, क्योंकि दोस्तों अगर आपने गलती से भी उन तीन लोगों की मदद कर दी तो आपका जीवन बर्बाद हो सकता है। दोस्तों इसलिए आज की इस वीडियो को आप पूरा अवश्य देखें। दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। सो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है स्वप्निल और आप देख रहे हैं आपका ही YouTube channel all info update. सबसे पहले प्रकार की जो व्यक्ति है वह कौन है दोस्तों कि उदास व्यक्ति। जी हाँ दोस्तों, आचार्य चाणक्य के अनुसार अगर कोई व्यक्ति हमेशा उदास और दुखी रहती है, यानी कि अगर कोई व्यक्ति के साथ कितना भी अच्छा हो जाए पर वह तब भी हमेशा उदास और दुखी रहती है, तो ऐसे व्यक्ति की भूल कर भी मदद नहीं करनी चाहिए। क्योंकि दोस्तों अगर आप ऐसे व्यक्ति की मदद करोगे तब भी वह व्यक्ति आपसे संतुष्ट नहीं होगी और वह व्यक्ति हमेशा उदास और दुखी रहेगी। दोस्तों आप इस बात को ध्यान में रखें। जो दूसरी व्यक्ति है वह कौन है दोस्तों कि चरित्रहीन व्यक्ति। जी हाँ दोस्तों, आचार्य चाणक्य के अनुसार अगर कोई व्यक्ति गाली गलौज और लड़ाई झगड़ा करती है तो ऐसे व्यक्ति की कभी भी मदद नहीं करनी चाहिए। और अगर कोई व्यक्ति मद्यपान और धूम्रपान यानी कि बीड़ी, सिगरेट, शराब ऐसे गंदे पदार्थों का सेवन करती है तो ऐसे भी व्यक्ति की कभी भी मदद नहीं करनी चाहिए। क्योंकि दोस्तों अगर आप एक चरित्रहीन व्यक्ति की मदद करोगे तो वह व्यक्ति आपको कभी भी धोखा दे सकती है। दोस्तों आप इस बात को ध्यान में रखिए। जो तीसरी व्यक्ति है वह कौन है दोस्तों कि मूर्ख व्यक्ति। जी हाँ दोस्तों, आचार्य चाणक्य के अनुसार अगर कोई व्यक्ति को अच्छाई और बुराई में कोई भी फर्क बिल्कुल भी नहीं समझ आता तो ऐसे व्यक्ति की बिल्कुल भी मदद नहीं करनी चाहिए। क्योंकि दोस्तों जिस व्यक्ति को अच्छा और बुरा बिल्कुल भी नहीं समझ आता तो ऐसे व्यक्ति की मदद करने से आप अपना समय बिल्कुल बर्बाद कर रहे हो। दोस्तों इसलिए आपको कभी भी ऐसे मूर्ख व्यक्ति की भूल कर भी मदद नहीं करनी चाहिए। दोस्तों आप इस बात को ध्यान में रखिए।